नमस्कार विद्यार्थियों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel rpsc With Naveen Saini में स्वागत है। विद्यार्थियों, आज अपन बात करेंगे reet level 1 की जो कट ऑफ है उसके बारे में आज अपन बात करेंगे, ठीक है। वैसे मैंने पहले भी इस पर वीडियो बना के अपलोड किया था, लेकिन आज मैं फिर से इस पर वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। देखिए, अभी जैसे कि रिजल्ट आ रहे हैं फर्स्ट ग्रेड फर्स्ट, और उसके बाद में आपको reet का जो दुगुने की जो सूची है वो आपको देखने को मिलेगी। और यहाँ पर जो मैं बता रहा हूँ वो मैं फाइनल कट ऑफ बता रहा हूँ reet level 1 की, तो आप इस चीज़ को ध्यान से देखिएगा। इसके बारे में जो आपकी राय है, जो हमने जो कट ऑफ बताई है उसके बारे में जो आपकी राय हो उसको आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर से ज़रूर बताइए। देखिए विद्यार्थियों, एकदम एग्जैक्ट तो बताना लगभग संभव नहीं होता है कि भाई हम पूरा का पूरा पॉइंट तक ये बता दें वो बता दें, लेकिन फिर भी ये हमारा अपना पर्सनल अनुमान है और सबका अपना अपना अनुमान है और विचारों की अभिव्यक्ति की सभी को स्वतंत्रता है। सब बात कर सकते हैं कि भाई किस पर किसी भी एग्जाम्स को लेकर किसकी क्या कट ऑफ रह सकती है वगैरह वगैरह, ठीक है। तो हम भी अपना वो मत प्रस्तुत कर रहे हैं, आप इससे कितने सहमत हैं वो हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। चलिए विद्यार्थियों, reet level 1 की जो कट ऑफ है उसको लेकर मैंने ये वीडियो स्टार्ट किया। तो इसमें देखो reet level 1, इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन थे टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन थे। टोटल कितने क्वेश्चन थे? डेढ़ सौ क्वेश्चन थे। और इसमें सीट कितनी थी? ठीक है, सीट तकरीबन तकरीबन इसमें इक्कीस हजार सीट थी। कितनी सीट थी? इक्कीस हजार। और दो लाख प्लस विद्यार्थियों ने इसमें अप्लाई किया था। दो लाख प्लस विद्यार्थियों ने इसमें क्या किया था? अप्लाई किया था। तो चलिए अब अपन मैं आपको category wise OBC, EWS, general उसकी आपको मैं कट ऑफ बताता हूँ। तो देखिए जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एमबीसी, एससी और एसटी, इनको लेकर के हमने यहाँ पर कट ऑफ है वो आपको बताइए। इसमें देखो ये इतने क्वेश्चन बताए हैं मैंने, ये क्वेश्चन है और प्रत्येक क्वेश्चन दो नंबर का है, उस हिसाब से यहाँ पर क्या किया गया है, मल्टीप्लाई किया गया है, ठीक है। तो अब देखिए ये इधर है मार्क्स, ये टोटल नंबर है इसमें कि भाई कितने कितने नंबर का आ, कौन कौन सा है। तो देखिए इसमें बयासी से चौरासी क्वेश्चन जिनके राइट हो रहे हैं जनरल में, काट पीट के, ठीक है ना, सारे क्वेश्चन काटने के बाद में जैसे तीन क्वेश्चन गलत होते हैं तो एक सही क्वेश्चन को लेकर लैप्स हो जाता है, तो उस हिसाब से काटने पीटने के बाद एग्जैक्ट यदि इतने क्वेश्चन या इससे ज़्यादा आपके सेफ रह रहे हैं, मतलब क्वेश्चन पीछे शेष बचते हैं, तो आप नो डाउट सेफ जोन में हो, ठीक है। तो बयासी से चौरासी क्वेश्चन आपके जनरल में, अस्सी से बयासी क्वेश्चन ओबीसी में, सतहत्तर से उन्यासी आपके ईडब्ल्यूएस में, और छिहत्तर से अठहत्तर एमबीसी में, चौहत्तर से छिहत्तर आपके एससी में, और बहत्तर से चौहत्तर आपके एसटी में। तो ये हमारा पर्सनल अनुमान है। अब इनको दो से गुणा कर लो। देखो मैंने जो ऊपर वाला जो है, ये ऊपर वाली विंडो है, इधर से मैंने इनको दो से मल्टीप्लाई करके आगे लिखा है। मतलब एक सौ अड़सठ नंबर यदि आपके जनरल में, एक सौ चौंसठ ओबीसी में, एक सौ अट्ठावन ईडब्ल्यूएस में, एक सौ छप्पन एमबीसी और एक सौ बावन।
आपके एससी और 148 नंबर यदि आपके एसटी में बन रहे हैं तो आप नो डाउट सेफ जोन में हो। इसके अलावा मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, जैसे टीएसपी और नॉन टीएसपी दो चीज़ होती है, इसका आप स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं, ठीक है। तो ये मैंने जो अभी आपको ये बताया है डाटा, ये मैंने नॉन टीएसपी को लेकर बताया है। किसको लेकर के? नॉन टीएसपी को लेकर के ये बात मैंने यहाँ पर बताई। अब आपके कितने नंबर सही हो रहे हैं, आ, कितने क्वेश्चन एकदम करेक्ट हो रहे हैं, कितने नंबर बन रहे हैं, आप कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, नॉन टीएसपी में हो या टीएसपी में हो, जनरल, ओबीसी, एसटी, एमबीसी, ईडब्ल्यूएस वगैरह किससे बिलोंग करते हो, उसको लेकर के आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर कमेंट कीजिएगा, ठीक है विद्यार्थियों। इसके अलावा आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर से ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, जितना ज़्यादा हो सके इसको शेयर कीजिए। थैंक यू मित्रों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।